हादसा।
ये वाह भाई, सुल्तानपुर के चोर, ये लम्भुआपुर Lambhua के चोर हैं और चोरों के हौसले बुलंद हैं। और जिस कह रहा हूँ कि इतने सातिर चोर, इतने दिमागदार चोर, इतने पार्टी करने वाले चोर सुल्तानपुर में व्यापक है इनका भय। सुल्तानपुर में चोरों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि एक ही रात में पार्टी साटी करने वाली चोरी की घटना को अंजाम दे दिया है। मेरे पीछे अगर आप तस्वीर देखेंगे तो ये एक ठेका देसी शराब की दुकान है और इस दुकान में चोरों ने घटना अंजाम देने के बाद महज कदम, कुछ कदमों की दूरी पर मुर्गे की दुकान को निशाना बना लिया है। यानी कहने का साफ तौर पर यह मतलब है कि ये पार्टी साटी करने वाले चोर पहले यहाँ से कुछ पेटियां शराब से हाथ लगाते हैं, उसके बाद निकल जाते हैं मुर्गे की दुकान पर, वहाँ पर मुर्गे का हाथ साफ कर देते हैं। अब देखिए ठेका देसी शराब है और चोरों ने किस तरह को घटना को अंजाम दिया है। और सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर घटना के अंजाम देने के बाद मुर्गे की दुकान को निशाना बनाया जाता है। यानी मैं फिर यही कह रहा हूं कि इतने सातिर चोर, इतने दिमागदार चोर, इतने पार्टी करने वाले चोर सुल्तानपुर में व्यापक है इनका भय। देखिए ये ठे, ठेका देसी की शराब की दुकान है और ये पीछे से रास्ता है और यहीं पर ऐसा बताया जा रहा है कि चोर यहीं से अंदर पीछे से घुसते हैं और ये जो प्लस्तर किया हुआ है, जब चोरी की घटना को अंजाम दिया गया तो दुकान के मालिक ने इसको प्लस्तर करवा के बंद करवा दिया, इसी के अंदर से वो इंटर कर जाते हैं। अब देखिए ये ठेका देसी के साथ हम अंदर आ जाएं, अंदर आ जाएं, आप हटिए थोड़ा सा। देखिए दर्शकों, ये देखिए, अब सबसे पहले ध्यान दीजिए चोरों की जो है निगरानी, वो देखिए सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, देखिए सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है। अब सुनिए, सीसीटीवी कैमरा जिसमें रिकॉर्ड होगा उसको गायब ही कर दिया है, यानी पूरा डीवीआर मशीन उठाकर चोर लेकर चले गए हैं। डीवीआर मशीन चोरी कर लिया, सीसीटीवी कैमरा लगा था, कई पेटियां यहाँ पर शराब जो है चोरी हुई है, ऐसी सोशल मीडिया पर खबरें भी चल रही है। मैं आपको बताऊं कि जब यहाँ पर घटना का अंजाम दिया गया है उसके बाद मुर्गे की दुकान को निशाना बनाया गया है। मैं अभी वहां भी, भी चलूंगा, Lambhua Sultanpur की ये घटना बताई जा रही है। अब देखिए पीछे स्क्रीन पर देखिए किस तरह से ठेका देसी के शराब की दुकान है। क्या नाम है आपका?
अविनाश कुमार।
अविनाश भैया, जो आपके यहाँ चोरी हुई है, कितने क्या पेटी कितने गायब हुए हैं?
छः पेटी का छः पेटी हाँ छः आज।
छह पेटी गायब हुए हैं। कब की घटना है ये? आज अपनी बी, बीती रात को।
बीती रात को हाँ।
अच्छा, ये जो आप काम करवा रहे हैं ये क्या है?
क्या?
ये जो ये प्लास्टर हो रहा है, दरवाजा, यहीं से चोर इंटर हुए थे क्या?
दरवाज़ा था यहाँ पर पहले। हाँ ऐसे आए थे।
अच्छा, मतलब अंदर से घुस गए थे और उसके बाद इसको तोड़ के यहाँ पर हाजिर हो गए हैं।
हाँ जी हाँ।
छह पेटी शराब यहाँ पर गायब कर दी गई है और उस और उसके बाद मुर्गे की दुकान को निशाना बनाया गया है। तहरीर दी है आप लोगों ने?
हाँ हो गए सब।
पुलिस वाले लिखा पढ़ी करके लेके गए हैं, उनको मालूम है कि एक ही रोड पर दो दो चोरियां हुई है, सब मालूम है।
हाँ सब ले गए। हाँ सब मालूम है हमको सब।
पुलिस वाले को मालूम है एक ही रोड पर दो दो चोरियां हुई है। Lambhua Sultanpur की मैं घटना आपको दिखा रहा हूँ।
Lambhua Sultanpur की घटना है, ठेका देसी शराब की दुकान है। यहाँ पर बढ़िया सा पहले शराब चुराया जाता है और उसके बाद सीधा मुर्गे की दुकान को निशाना, जहाँ चोरों ने दारू की दुकान पर घटना को अंजाम देने के बाद यहाँ पर पार्टी करने के लिए मुर्गे की दुकान पर हाथ साफ किया। देखिए, आइए मैं आपको लेके चलता हूँ। सबसे पहले ये देखिए, ये देखिए, इस कुंडी को यहाँ से तोड़ दिया गया है किसी चीज़ से मारकर, और उसके बाद इसी में मुर्गे रखे थे और उस मुर्गे पर हाथ साफ कर दिया गया है। यानी कहने का साफ तौर पर यह है, दारू की दुकान पर जब चोरी की तो उसके बाद यहाँ पर आते हैं और यहीं से मुर्गी को चुरा लिया जाता है। क्या नाम है आपका?
मोहम्मद गोलू।
मोहम्मद गोलू। कितनी कितनी की मुर्गी थी जो गायब हुई? क्या था पूरा ये?
पांच मुर्गा था सोलह सत्रह सोलह पंद्रह सोलह सौ का था।
कब हुआ ये?
ये हम सुबह जब आए तो हमको मालूम पड़ा।
मतलब यानी बीती रात में घटना हुई है।
पाँच बजे। हाँ यहाँ से हम रात में सात बजे चले गए थे।
हम्म
फिर उसके बाद जब सुबह मुर्गे की गाड़ी आई फिर पता आए यहाँ पे मुर्गा नहीं था।
हम्म। तो ये बताओ, ये जिस तरह से खुले में रखा है ऐसे ही मुर्गा रख के चले जाते हो?
यहाँ तो हमेशा से ऐसे ही रखते हैं हम।
कितने साल से दुकान है यहाँ?
यहाँ नौ दस साल हो गया दुकान का।
नौ दस साल से। आज पहली बार हुई है कि इसको बार और भी हुई थी?
मुर्गी पहली बार चोरी हुई है।
पहली बार मुर्गी चोरी हुई। कितनी मुर्गियां थी?
पांच मुर्गे थे।
पांच मुर्गियां चोरी हो चुकी हैं और दस साल से यही दुकान है, ऐसे बंद करके चले जाते हो।
जी। दस साल से आज तक ऐसे चले जाते हैं बंद करके।
दस साल से ये दुकान है, दुकान को ध्यान से देखिए। और इसी के अंदर मुर्गी जो है इनकी धरी थी और यहाँ पर पांचों मुर्गियों का हाथ साफ कर दिया गया है दारू की दुकान की घटना को अंजाम देने के बाद। यानी कहने का साफ तौर पर यह है, हालांकि अभी जो पुलिस की, की गिरफ्त से चोर तो दूर हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं पार्टी सार्टी जरूर मना रहे होंगे, क्योंकि आपको मैं बताऊं कि इसी के महज कुछ कदमों की दूरी पर ठेके की दुकान पर भी चोरी हुई है, है ना?
वो तो हाँ दारू की दुकान पे दारू है।
और उसी रात में आपके भी दुकान पर हुई है।
वही रात वही समय से वही चीज़ से वही असला से टूटा हुआ है हथियार।
हाँ, किससे टूटा हुआ है?
वही जै, जैसा खुंडी इसमें टूटा था वैसे वो दारू की दुकान पे खुंडी टूटी है।
हम्म, सेम ऐसे ही उनके टूटा।
सेम वैसा ही हादसा।
ये वाह भाई, सुल्तानपुर के चोर, ये लम्भुआपुर Lambhua के चोर हैं और चोरों के हौसले बुलंद हैं। और जिस तरह की घटना को अंजाम दिया गया है, कुंडी को काट करके चोरी की घटना को अंजाम दिया गया है, वैसे यहाँ पर मुर्गियाँ चोरी की गई है। ये Lambhua की आप खबर देख रहे थे। फिलहाल आप क्या सोचते हैं इस चोरी की घटना को लेकर, कमेंट करके हमें अवश्य बताइए। और इस किस पर सवाल उठता है ये भी बताइए। लेकिन पुलिस तहरीर दी है, तहरीर वगैरह दी है?
जी तहरीर वगैरह दी है पुलिस आई थी दो तीन बार चेक करके गए।
हाँ, क्या कहिए?
कहन कि आप इसका इंतज़ाम करें हम देख के हम बताएंगे उसको।
अच्छा, यानी आप कहीं और इनका बढ़िया सा इंतजाम करें और मामले की जांच चल रही है, मामले की जांच चल रही है।
ऐसे खुले में जी। मामले की जांच चल रही है C I D I D आए।
हाँ, सीवाइड मतलब इनका जो पूरी टीम होती है जांच पड़ताल की चोरी, क्योंकि एक ही रोड पर दो दो घटनाएं हुई हैं, इसलिए। फिलहाल आप क्या सोचते हैं कमेंट करके अवश्य बताइए। कैमरा पर्सन रिदान के साथ भोलू जहांगीर।